अक्सर आपने देखा होगा कि जबी आप कोई भी location पे अपने घर से बाहर जा रहे होते हैं, कभी city छोड़ के बाहर जा रहे होते हैं, तो बहुत सारे restaurants, बहुत सारे धाबे आपको रस्ते में मिलते हैं और उनमे कोई restaurant जो है, वो बहुत अच्छा चलते हैं और कोई restaurant काफी तक उनका उनको देखके लगता है कि वो इतने खास नहीं चलते तो आज हम लोग बहुत ही important topic discuss करेंगे और वो topic का नाम है कि आप एक highway पे खुद का धाबा या खुद का restaurant इंडिया में कैसे चालू कर सकते हैं ये मेरा सबसे ज्यादा आने वाला सवाल है और I am very sorry ये वीडियो म है खुद का highway restaurant चालू करना है या अगर आपका खुद का highway restaurant है तो जरूर इस वीडियो को अंतक देखे और इस वीडियो के द्वारा आपको ये idea आएगा कि कैसे आप आपका restaurant highway पे profitable कर सकते हैं और कैसे आप आपके आपका खुद की अगर land है या खुद का अगर property है highway पे तो एक revenue generating एक पैसा कमाने का जरीया बना सकते हैं मिरा नाम गोपाल कामत है और मैं एक restaurant owner हूँ और hotelier हूँ और founder हूँ get your restaurant का जहाँ पे हम लोग आपको सिखाते हैं कैसे आप आपका खुद का restaurant business चालू कर सके और जिनका खुद का restaurant है या जिनका खुद का कोई भी खाद्य पदा ले और आप एक बहुत ही अच्छा standard of living जीए तो चलिए चलते हैं आज के topic पे how to start a highway restaurant और अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं हमारे चैनल पे तो कुपया करके subscribe कीजिए लिंक पे क्लिक कीजिए शेयर कीजिए और यह बैल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हर बार हम जब ले ने वीडियो निकाले तो आपकी तरक पुझे अगर आपके वीडियो रियल में अच्छा लगा तो आप शूर आपके friends और family के साथ में शेयर कीजिएगा और एक बहुत important बात अगर आपके दिमाग में कोई भी सवाल आए कि यह सवाल आपको पूचना है तो कुपया करक करके कोई भी आपका सवाल आए चोटा बड़ा कोई भी सवाल करके comment section में जाके उसे जरूर लिखे तो चलिए चलते हैं पोस्ट और सबसे important चीज होता है एक highway restaurant या धाबे के लिए वह होता है location तो यह location में आपको दो चीजे चूज किरने सबसे पहला location आपका आप वह highway चू करना है तो आप online जाके research कर सकतेगी कौन से road पे कौन से highway पे सबसे ज़्यादा traffic है और वह traffic कितना frequent है क्योंकि उससे जो customers आपके roads के ओपर drive करते हैं वही customers अगर जिदर ज्यादा होंगे उदर आप अगर location चूज करेंगे वह आपके लिए profitable होगा अगर आपको restaurant खोलना है और restaurant के अंदर आपको vehicles आपके customers देगी जैसे कि private vehicles हो गए चोटे vehicles टाटा सुमो और private vehicles तो आपको ऐसा location चूज करना है जहां पर maximum vehicles का आना जाना हो यह number one है selection location के लिए और land जो आपको सिलेक करनी है highway पे तभी कृपया करके ध्यान रखिए और यह बहुत important है मैंने यह चीज एक restaurant restaurant एक दाबे को बनाते हुए भी देखा है मतलब flourish करते हुए देखा है और यह चीज एक धाबे को ठप करते हुए मतलब down होते हुए देखा है कभी भी अगर आपके पास option है तो restaurant जो highway का median opening होता है जो बीच में का जो divider होता है तो divider में जिदर gap है उसके आज बजू में आप आपका restaurant खोला और exactly restaurant के सामने divider है तो इसका मतलब यह है कि 50% आपका जो ट्राफिक है जो customer है वह आपके restaurant में चा के भी नहीं आप आएगा वह यूटन मारके तो आने वाला नहीं है क्योंकि वह आगे निकल जाता है तो हो सके उतना जो है वह उसको median opening कहते है एक divider होता है opening ह होता है जहां से आजू बजू में सामनी की गाड़ी आ सके वैसा location चूसके दिये क्योंकि highways आजकी तारिक में इंडिया में बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं highway का network बढ़ रहा है और जितनी अच्छे highways बनेंगे उतने fast गाडिया चलेंगी और जितनी fast गाडिया चलेंगी उतन को visibility दिखा के अपने restaurant में attract करना यह बहुत बड़ा challenge है और कुपया करके यह point हमेशा miss मत कीज़ेगा और फिर land जो है उसके लिए भी अलग-अलग चीज़े लैंड लेवल होनी चाहिए वो road को touch होनी चाहिए easy access आपके जो road से जो vehicle है वो easily parking lot में आना चाहिए तो इस हिसाब स आप आपका खुद का location चूज कर सकते अगर आपकी खुद की land है जो already आप ओन कर रहे है तो फिर यह सब चीज़े सोचने के जरूरत नहीं आप directly start कर सकते है second is long term lease अगर आपकी खुद की land नहीं है तो कोई भी land को minimum 20-25 साल के लिए long term lease पे लीजिए क्योंकि बहुत बार क्या आपने lease का period ही कम रखा तो उसके बाद आपका एक बार sale अच्छा होने लगा तो जो land owner होता है उसके हाथ में control आ जाता है और वो फिर दूसरा किसी को दे सकता है या फिर आपसे double, triple, four times भी rent मांग सकता है तो कृपया करके minimum 15-20 साल के लिए land पे lease कीजिए और आप investment भी करने वाले हो land पे तो investment के लिए भी land आपने long term lease लेना बहुत ही ज़रूरी है और हो सके तो और यह legal advice नहीं है आपके lawyer को पूछे आपके charter account को पूछे और हो सके तो जो lease agreement है उसको जरूर register कीजिएगा stamp duty भरके court में ताकि stamp duty भरके register कीजिएगा ताकि उसे आप कोई भी court में challenge करें तीसरी आते हैं फिर हम लोग planning की तरफ आते हैं कैसे हम हमारा जो highway restaurant या धाबाय हो plan करें तो जब आप plan करेंगे तभी आपने एक bird's eye view लेके plan करना है bird's eye view मतलब जो eagle होता है जो उपर से देखता है आपका पूरा land को तो वहां पे planning करना है planning में बहुत सारी चीज़े होती है स क्योंकि highway पे maximum गाड़िया अगर आपके अंदर आएंगी तो सबसे पहले उनको parking के लिए जगा रहेंगी तो parking का आपको location करना है आज बाजू में पान शॉप या नदूसरा कोई shop है उसके लिए आपको provision करना है उसके बाद में आपका restaurant जहां पे guest area बैटेगा customer बैटेगा उसके बारे में चुछ करना है उसके attached kitchen के लिए पारे में सोचना है kitchen जो है वो restaurant का जो main area है उसको proportionate होना चाहिए at least 25% of the whole area आपने kitchen मान लीजिए 2000 square feet या 3000 square feet का आपका sitting area है तो कम से कम 700-800-800 square foot का kitchen देना जरूरी है क्योंकि इतने बड़ा 3000 square feet का restaurant में कम से कम 1500-200-30000 लोग उसके बाद staff के लिए आपको rooms staff accommodation के लिए rooms पीछे बनाएंगे तो अच्छा रहेगा आप अभी highway पर आपका खुद का restaurant है तो आप regularly नजदीक के सीटी से staff को आते जाते आपको वह वैसावाला staff नहीं चलेगा नहीं कोई staff आपके बास आएगा तो आपको staff room अलग से रखना है पर staff का toilets हो गया, staff का bathing area हो गया, staff का खाने का area हो गया, आपका customers के लिए अच्छा toilets रखिए, toilets से हमेशा clean रखिए, toilets हमेशा wash बनाएंगे क्योंकि बहुत बार customers जो है खास करके private customers वो cleanliness देखके ही आपके पास आना चालू करेंगे, उसके बाद आपने inventory room रखना है, gas के लिए provision रखना है, तंदूर के लिए provision रखना है, kitchen equipment के लिए provision रखना है, तो यह सब चीज़े plan करके आप, पूरी तरह से plan करने के बाद आपने execution करना है, planning के बाद होता है, planning के बाद आप, एक मिनटा, ओके, तो planning के बाद आपका phase आएगा, building the phase, building of your restaurant रधावा, एक बाद आपका completely plan हो गया है, और उसमें आपने on paper देख लिया है, कैसे चलेगा, क्या चलेगा, उसके बाद आप execute करेंगे, starting आपका होगा, construction phase से, civil होगा आपका, पहले आप foundation होगा, उसके बाद आपका plint बनेग किचन का फ्लोर बनेगा, side से structure, brick wall, roofing होगा, electrical fittings होगे, water का connection आएगा, water का plumbing होगा, tiling होगा, तो ये सब चीजे होगे, उसके बाद फिर restaurant का sit-out आएगा, interiors चलो जाएंगे, interiors में कैसे आपका decor है, प्लीज एक बात ध्यान रखिए, कि highway के जो restaurant में customer आने वाले है, वो लोग को खाना अच्छा, toilets clean अच्छा, उससे मतलब है, क्योंकि उनके पास जादा time नहीं होता है, क्योंकि उनको दुसरी जगा जाना है, तो आप civil पे, interiors पे, इतना खर्चा मत कीजिए, जितना comparatively आपका restaurant अगर city में होता हो, तो उसमें करते थे, आपको basically clean रखना है, but don't overspend on your restaurant interiors, क्योंकि आपको जो food और जो ये आप service देंगे, वो एक्दम extra quality करना चाहिए, और decor भी अच्छा होना चाहिए, मैंने इसा बोल रहा हो कि एकदम घंदा सा decor करो, पर एकदम इसा मतलब सस्ता वाला पत्रा लगाओ अगरा, जो बनाना है वो अच्छा बनाओ, लेकिन overspend मत कीजिए, don't try to create a tajmal for your धाबा, क्योंकि वो देखने के लिए लोग, उनका purpose अलग है, उनका purpose stopover है, उनका purpose आपके इदर आके दो घंटा बैटना नहीं है, तो रुपया करके वो जो variable है वो दिमाग में रखेगा, और फिर build करने के टाइम पे आपका पूरा building structure आएगा, आप आपका electrical होगा, electrical fitting, sorry, kitchen बनेगा, आपका kitchen equipment आएंगे, inventory rooms आएंगे, crockery, cutlery purchase होगी, kitchen में equipment purchase होगे, तंदूर purchase होगा, तो यह सब जो phase है, यह building phase में आता है, और building phase के टाइम पे आपको maximum आपका जो capital है वो आपको invest करना पड़ेगा, furniture आता है, फिक्स्चर आता है, cash counter आएगा आपका अगमान लीजे, power जी counter है, तो power जी counter आएगा, और सब equipment, staffing होगेगा, staff के लिए यह होगा, क्या बोलता है, उसको uniform लिया जाएगा, staff को accommodation किया जाएगा, और आपका restaurant आप यह build phase होता है, फोर्थ वाला, उसके बाद manage phase आता है, manage मतलब जब आपका restaurant या धाबे का operations करके वो date में आपने पुजा पार्ट जो भी करके आपका owner करके restaurant चालू कर देना है, और फिर menu, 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 decide हो के menu आपको ready होगा, build phase में आएगा, और फिर menu start करके restaurant service चालू कर देना है, customers को खाना पीना देने को और उनका billing system, वो सब regularly चालू हो जाएगा, management में आपको यह focus करना है, हमेशा दो तीन चीज़ों पर सबसे main is profitability, increasing your profitability, second is reducing your wastage, और तिसरा main चीज़ है, कि आपका customer का experience seamless होना चाहिए, वो आपको हमेशा ध्यान रखिए, और customer का experience seamless होने के लिए, दो तीन चीज़े आपने दिमाग में रखनी चाहिए, पहले ही, तो quality of food, secondly, आपका cleanliness of the restaurant, जो restaurant है, everyday का set table कीजिए, morning, afternoon, evening में साफ होना है, मतलम होना है, और तिसरा और बहुत important चीज़ ये होता है, कि आपने हमेशा customer का feedback लेते रहना है, ताकि आपको पता चले किस चीज़ में आप गलत हो रहे हैं, और किस चीज़ में आप सही हो रहे हैं, उसके बाद, और उसके बाद, और most important, एक बार आपका restaurant खुल जाएगा, या restaurant खुलने के 15-20 दिन पहले से ही, आपको, आपके जो highway restaurant या धाबा है, उसके 4-5 या 10 किलोमेटर ये side पे, और 4-5 या 10 किलोमेटर वो side पे, बड़े-बड़े hoardings लगाने हैं, और वो hoardings में आप आपका restaurant का खाना, या restaurant का, आपका promote करना बहुत जरूरी है, क्योंकि customer को, customer जो बार-बार वो road से travel कर रहा है, frequently या first time, उनको पता चलना चाहिए कि आपका restaurant वहाँ पे है, और आपके boards जो है, ये communicate करने का काम करेंगे, जब तक आप उस चीज़, तो please, ऐसा मत सुचे कि आपने restaurant कोल दिया, तो हमेशा रश हो ज restaurant में खाना खाएंगे, क्योंकि उनको पहले highway पे पता चलेगा कि वह restaurant है, जब ही 10 km पहले आपका board देखेंगे, तब ही उनके गाड़ी में decision होगा, ओके ये restaurant में खाना खाएंगे, वह आपके restaurant के सामने आएगा, तब हो decide नहीं करेगा, वह 12 km पहले decide करेगा, और फिर actively seek और एक km, 2-3 km में एक-एक signboard लगा के, भले बड़ा मत लगा, ये छोटा लगा है, लेकिन उनको indicate करना है कि मेरा restaurant आ रहा है, आपका speed थोड़ा slow कीजी, ताकि ये visibility बेकरार बिलकुल रहे, और इससे आपको खुद regular flow of customers आपके धाबे में या restaurant में चालू रहे, ताकि आप focus क करके, ज्यादा से ज्यादा customers को खाना खिला के, ज्यादा से ज्यादा sales करके, ज्यादा से ज्यादा profit कर सके, I hope ये video आपको अच्छा लगा होगा, और अगर आप खुद एक धाबा owner है, या आपको खुद का धाबा चालू करना है, या अगर आपको कोई भी दूसरा type का food business च करता हूँ, जिसका नाम है restaurant launch formula coaching program, RLFCP, ये website पर जाहिए www.gopalkamad.in और check out कीजिए मेरा coaching program, अभी कम से कम 300 लोगों ने मेरा coaching program जॉइन किया है, और उसमें से कम से कम 50 से 60 लोगों ने खुद का restaurant या अलग-अलग type का food business बनाया है, by the way, ये coaching program सिर्फ एक coaching program नहीं है, इसके time, so, ऐसा मैं सुचिए कि यार एक वीडियो कोर्स दे दिया, और okay, टाटा बाई बाई कर दिया, मैं हर वीक लाइव आता हूँ, on Tuesdays, और ये lifetime के लिए आपको है, आपका जो coaching program में आप इन्रोल करेंगे, just for once, और उसके बाद lifetime के लिए मैं आपके साहता हूँगा, और आपक कोई भी सवाल है, उसको answer करूँगा, usually हमारा जो live session होता है, वो Tuesdays को होता है, मंगलवार को होता है, शाम को 6 बजे, और Zoom call पे हम लोग आते है, आप सब लोग जुडते है, सब members जुडते है, जिन लोगो कोई सवाल पुछना है, या कुछ नया सिखना है, और वो मेरे से directly बा अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो शेर कीजिए, अगर आपको मन में कोई सवाल है, तो कुपया करके नीचे जाके comment section में इस सवाल जरूर पुछे, और मुझे ऐसे ही आपका support देते रहे, मेरा नाम गुपाल कामत है, मैं hotelier हूँ और मैं आपको मिलूँगा अगले बिजियो, जापको वीडियो लिए ठाइक वाच वीडियो जाएबावियु झांट विएट विए च्वाल कामत है, बश्यूद इस सवाल जाएबस से विए झाइविबाड़ आपको कि अच्छा रची है, तो यहूशन की पातन कामत है, वीडियो बियूर, प्स्क्राओ और